नमस्कार खबर उत्तराखण देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ से जोती उत्तराखण में कैबिनेट मतरी धंसिंग रावत बीते दिन राजस्तान में चुनाव परचार कर लोटे हैं जिसके बाद धंसिंग रावत की एक फोटो सोशल मेडिया पर वाइरल हो रही है जिस पर कॉंग्रेस लगातार तंशकस रही है दरसल कॉंग्रेस को परिशानी धंसिंग रावत की फोटो से नहीं बलकि उस फोटो में मौझूद उत्तराखण के नर्सिंग कॉलेज में तैनात अससेस्टेंट प्रोफेशल रामकुमार शर्मा से है इसको लेकर कॉंग्रेस की मुख्य प्रवक्ता गरिमा दसोनी ने धंसिंग रावत पर सत्ता का दुरुपियो करने का आरोप लगाया है उनका कहना है कि राजकुमार शर्मा जिस तरह से फोटो में दिख रहे हैं वो आचरन सेवा नियमावली के विरुद है आज एक संसनी खेस खुलासा हुआ है कि राजस्थान सबेच चार अन्य राज्यों में जो विधान सभा चुनाओ गतिमान है उसमें राजस्थान में चुनाओ पचार पसार करने पहुंचे उत्राखंड के काविना मंत्री डॉक्टर धंसिंग रावत जो की कई महत्वपूर्ण विभाग उत्राखंड में समाल रहे हैं उन्होंने अपने सत्था का दुरुप्यों करते हुए सरकारी, अधिकारी, कर्मचारी, आच्रन, सेवा, नियमावली का उलंगन करते हुए चंपावत में कारेरत असिस्टेंट प्रोफेसर राम कुमार शर्मा जी अपने साथ रुचुनाओं प्रचान और एक राजनेतिक कारेकरम में दॉक्टर धंसिंग रावत का दकार करते हुए दॉक्टर श्री राम कुमार शर्मा दिखे हैं चरे रुक करेंगे अगली कबर का कॉंग्रेस नेता मनीश खंडूरी ने कॉंग्रेस मुख्याले में कई मुद्धों को लेकर प्रदेश सरकार पर निशाना साथा है निशाना साथ तेवे उन्होंने कहा है कि 2024 लोगसपा चुनाओ में अगनीबीर, वन रैंक, वन पेंशन, आंकिता मर्डर केस, महंगाई और बेरुजगारी सहित कई मुद्धों पर सरकार को घेरा जाएगा 2024 के लोगसपा चुनाओ में खुद को पौडि गडवाल के दावेदार बताया उन्होंने, साथी रिशिकेश कानपरियाग रेलवे में बनाई जा रहे टरनल के सर्वे की भी मांग की है वहीं आपको बता दे कि कॉंग्रेस वरिष्ट नेता, मनीश खंडूरी ने प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी द्वारा जो चलाए जा रहे है जिला कारिकरता सम्मिलन की भी उन्होंने जवारार प्रशंसा की प्रत्याशी कौन बनता है मैं भी नहीं निर्णे ले सकता हूँ और जो भी पार्टी कहेगी जो भी पार्टी निर्णे लेगी वो उस निर्णे को सबको स्विकार करना पड़ेगा तो मैं जिस राहा पर चला हूँ मैं जब कॉंग्रेस पार्टी में आया था 2019 में तो मुझे अगर सिर्थ अपनी महतो कांगशा होती तो मैं नहीं आता मैं अकेला चला हूँ 2019 से समझ सकते हैं अकेला चला हूँ ये भी काफी गंबीर समझ से हैं कि दारनाथ कैसे जीतेंगे 2024 उसमें तो देरादून से आपको ये खबर बता रहे हैं जहां पर कई मुद्दों को लेकर घिराव किया गया है मनिश खंडूरी ने सरकार को इस मामने में घिरा है कॉंग्रेस पार्टी की उन्होंने प्रशंसा की इस दोरान उन्होंने कहा कि 2024 के लोकसवा चुनाओं में कई मुद्दे उठाए जाएंगे जिसमें अंकिताब बंडारी मर्डर केस का मुद्दा उठाया जाएगा इसका जो लोकसवा चुनाओं है वो कई मुद्दों पर लड़ा जाएगा जिसमें बेरोजगारी, युवा, अंकिता बंडारी मर्डर केस समित कई ऐसे मुद्दे हैं जिनको उठाया जाएगा साथी जो टनल हाथसा है उसको लेकर भी कई मुद्दे उन्होंने उठाये हैं और वही धामी सरकार ने एक बार फिर से बड़े पैमाने पर IAS और PCS अधिकारियों के तबादले किये हैं कई IPS और PCS अधिकारी को पहाड पर भीजने की खबर है वही देरादू नगर आयूक्त मनुझ गोयल को अपर सचिव ग्राम विकास बनाया गया है साथ ही आपको बता दे कि वही जो IPS वरुन चौधरी को CDO पिथोड़ागर से हटा कर हरीद्वार नगर आयूक्त बनाया गया है अभी नव शाह, CDO चमोली, नंदन कुमार, CDO पिथोड़ागर, डॉक्टर दीपक सैनी, जॉइंट मेजिस्ट्रेट मसूरी, अशोक कुमार पांडे, PCS और CDO नैनिताल उनको बनाया गया है तो ट्रांसफर और तबादले की ये लिस्ट आपको TV स्क्रिन पर दिखा रहे हैं तेरा दून से ये खबर है, जॉपर धामी सरकार ने कई IPS, PCS, IES अधिकारियों के तबादले कर दिये हैं सिल्क्यारा टरनल रेस्क्यू आपरेशन को लेकर के अस्थाई मीडिया सेंटर में प्रेस ब्रीफिंग की गई आपको बता दे जिसमें NHIDLC के MD मैमूद एहमद ने बताया है कि सिल्क्यारा टरनल में बचाओ आपरेशन तेजी से संचालित किया जा रहा है साथी 6 इंचर की पाइपलाइन के जरिये खादिसामगरी और दवाईया महां तक पहुचाई जा रही है और टरनल में फसे लोगों के पास 2 किलोमेटर तक का सेफ एरिया मौजूद है उन्होंने बताया कि टरनल में फसे शमीकों से सम्माध भी हुआ है और वीडियो के माध्यम से उनके स्थिती का भी पता लगाया गया है साथी टरनल के अंदर 900 mm पाइप को 22 मीटर तक पुश कर दिया गया है कुछ बाधा आने के बार ड्रीलिंग रुख गई है वर्तबान सबाई में टेलिसकोप मेथट से 900 mm पाइप के अंदर 800 mm के पाइप को पुश किया जा रहा है और जो ओगर मशीन से फिर से ड्रीलिंग जल शुरू की जाएगी खिचडी और दलिया बेजने का हमने कोशिश की है लेकिन जैसे मेडिकल जो हमको सुझाव मिले थे उसके साब से उसे बेजना था कर लेकिन जैसा हमने पाया कि पाइप के अंदर में कुछ चीजें हैं जिसके कारण वो जा नहीं पा रहा है और दूसरी चीज जो उसकी पैकिंग आई थी वो कुछ हाट बोटल में थी तो आज जो हम बेजेंगे तो आज हमने अभी तक बेजा है आज हमने संत्रे बेज दी हैं केला बेज दिया है मौसं भी बेजा है और दवाईयां बेजी हैं नमक बहुत दिनों से चाह रहे थे वाज हमने उप्रिमांड आई है और जैसे वह कुछ बोलते हैं में चाहिए तभी कुछ टेट्रा पैक्स वाले आपको पता होगा छोटे बॉटल्स होते हैं वह हम बेजने की कोशिश कर रह आप पर भी एक प्रेस ब्रिफिंग की गई है उसके अंदर काफी इशू के बारे में जो Nडेमे के मेंबर हैं सेयद हस्में सा उनके दौर प्रिफ किया गया है वहां पर काफी उपी के बारे में पॉइंट्स का डिजल जायों इसक्स किया जा चुका था काफी जो हमरे लोक सब्सक्राइब को अधिशन से खेटरी भार सरकार मेंस्ट्री ओफ रोड ट्रांस्टोर्ट के इंदर है हमने वह सारे बाच्छी एजन्सी को इकटा किया है उनके साथ कौर्डिनेशन कर रहे हर एजिए से को हमने स्पेसिफिक टास्क दिया है किसी से होरेजंटल दूर रिल रही है रेगुलरली और जितने हमारे आर्मी के दियारों के और अन्य से एजिंसीज हैं जिनसे हम मैंक का अधर रिसोर्स का ले सकते हैं कोई भी कॉंट्रिबूशन हो हम ले रहे हैं और सबसी बड़ी बात डिस्टिट अड्निनिस्ट्रेशन हमारे साथ है बिलकुल उपजिल अधिकारी जस्पूर गौरव चटवाल के नेतरुत में जस्पूर के गाउं आस्पूर में सरकार जनता के द्वारा कारिक्रम के तहट रात्री चौपाल का युजन किया गया जिसमें छेत्र के लोगों की समस्याओं को सुना गया साथी कारिक्रम में जवस्पूर तहसिलदार, सुभागनी आर्या और राजस्व विभाग, खादि विभाग, जलसनसान, वशपालान विभाग, विद्युद विभाग के साथ अन्य विभागों के अधिकारी भी मौझूद रहे वही कारक्रम में लोगों की समस्याओं का समाधार भी किया गया करने की कोशिश करने कि यहां भी कुछ पेंशन की समस्याइएं वो समन्द दिवाहों को बता दी गया है इसके लावा चुकि आगामी लोग सवाच उनाव भी आसन है उसके मद्य नजर भी हां लोग अपील की गए कि वो अभी समय है और हमारा कारे भी चल रहा है नौद कि विधायक शिव अरोरा ने गंगापूर होट मेक्स मार्ग के निर्माण का शुभारम किया मुई विधायक शिव अरोरा बोले कि यह मार्ग बहुत बड़ी आबादी को लाब देने वाला मार्ग है जहां बड़ी संख्या में लोग निवास करते हैं और यह मार्ग पिछल पियोग के द्रिष्टी से यह मार्ग शेत्र के लोगों के लिए और अधिक उपियोग में आ सकता है एक गरान प्रदेश मंद्री विकास शर्मा मंडी चेर्मेन के के दास भाजपा नेता सुरेश कोली वह अन्य लोग भी मौजूद रहे कि माननी विधायक जी ने प्रयास करके गंगापूर रोड के लिए इसको पास कराने में अपना सयोग किया है चार क्रोड 26 लाग रपे आया है और इसके लिए मैं विधायक जी का माननी मुख्यमंत्री जी का हमारे सांसत का अभार वेक्ट करता हूं जिसकी वज़े से अभी सब्सक्रा बंजय की जगजगा खड़े हो रहे हैं यहां पर दस से जादा स्कूल है सो से जादा कलोनिया आ चुकी है बहुत सारी पब्लिक आ गई है अब जो रुदवपूर पहले था वह रुदवपूर अब एक नया रुदवपूर बनता जा रहा है आने वाले समय में क् कि इस परकार से उत्राखंड की सोच हमारे प्रजान मंत्री ने एक विजन दिया है कि उत्राखंड 2025 में कैसा होगा दिखवाला जो है दक्षवराई वाली तीन दसीओ साल से उसकी दूरसा है वो सड़क का जो है तीनों तीस लाका बस्ताव है वो हमारा शुकित की इंतिम चड़ में आ गया है कासीपूर वाईपास का है आ गया है इसको हमने शुरू करा दिया आवास उगास में ये ब्रस्क वहां से लेके इस शिटगूल की ढाल तक उस्टक की दूरसा उसका राज्योजनम पुस्ताव में देखे आया हूं वह भी आदनी पंकजपांडी से अभी मेरी चर्चा हुई है उस कुस्ताव को भी आगे बढ़ा दिया है तो बड़े पुस्ताव हैं दो करोर तीन करोर पा अधिक्रम के दिख्षा में स्वास्त सीविर का उजयन किया गया जहां पर आपको बता दे कि डॉक्टर मजुपाल दوरा शात्रों को योग दिंचरिया पंच कर्ब की जनकारी देकर जगरूप किया गया èr it इस दोरान डॉक्टर मंजू पाल ने बताया कि आयरुवेदिक पध्यती से किया गया इलाज कारगर साबित होगा कि अब आप लोग जैसे कुछ आप लोगों को समझ नहीं आ रहा है को जैसे पीएंटी इंटर कॉलेज में आयरुवेदिया से रिलेटेड टैंप लगाया गया जिसमें सारे बच्चों को योगा के बारे में आहार विहार तिंचरिया रितुचरिया इनके बारे में जानकारी दी गई और आयरुवेदिक से कैसे हम रोगों से मिजाद पा सकते हैं रोगों से कैसे जड़ से हमें शुप वीवारीं को दूर कर सकते हैं और कैसे स्वस्ति मनश्य अपने स्वस्त्य को बनाया रखते हैं और गहन जांकारी आप लोगों को देने के लिए विद्याले में कि डॉक्तर मंजू और उनके दूख की कैंपेडिंग करें आप सब जानते होंगे इसके बारे हमने किसी भी इंस्टिट्ट को इलाओ नहीं किया हम नहीं नहीं है आप अपने इस्टिट्ट के कैंपेडिंग एक उतना कम से कम हमारे बच्चों के दो फिरस करेंगे सिल्क्यारा टर्नल रेस्क्यू आपरेशन के संबंध में बुधवार को अस्थाई मीडिया सेंटर सिल्क्यारा में प्रेस कॉन्फरेंस की गई इस औरान NHIDCL के MD एहमद ने बताया कि टरनल के अंदर 900 mm पाइप को पुश किया गया था वर्तमान समय में टेलिसकोप मेथड से 900 mm पाइप के अंदर 800 mm का पाइप को पुश कर रिया गया है कुल 49 मेडर दर ड्रिलिंग पूरी हो चुके है वह ड्रिलिंग का कारिती जिसे क्या जा रहा है साथी एहम जानकारी देते हुए सची उतराखंड डॉक्टर नीरज खेरवाल ने बताया कि श्रमिकों की मेंटल हेल्थ को ध्यान में रखते हुए मनो चिकितसक से उड़की बात कराई जा रही है सिल्क्यारा टरनल में फसे मज़ूरों का रेस्क्यो ऑपरेशन लगातार जारी है और इसी को लेकर के सिल्क्यारा सुरंग में फसे श्रमिकों को सुर्वक्षित रखा जाए इसके लगातार प्रयास किया जा रहे है इनको निकालने के लिए चलाय जा रहे रेस्क्यो ऑपरेशन के संबंध में प्रेस कॉन्फेस दी कही गई इस वरान उतराखंड सरकार के विशेश कार्याधिकारी भाशकर खुलबे सची उतराखंड डॉक्टर नीरश खैरवाल जिलाधिकारी अभिशेक रुहेला महानिदेशक सोचना बंसीधर तिवारी साइथ तमाम लोग मौझुद रहे कि कर शाम हमने बताया था कि हमारी 800 mm की पाइप हम 900 mm डाया की पाइप के अंदर हम फुश कर रहे थे और वो करीबन 21 मीटर 900 mm डाया की पाइप पहले से बाजू थी तो 800 mm की पाइप भी हमने 21 मीटर तक प्लेस कर दी पुश कर दिया उसके बाद हमारी ड्रिलिंग और मिशीन दुआरा वो शुरुआत हमने की रात को करीबन पौने एक बजे और बारा पैतालिस पौने एक बजे और अब तक ये मुझे बेहत खुशी है ये आप लोग से शेर करते हुए कि तीन और पाइप जो जिसका मतलब है करीब और 18 अबिगर हमारी ड्रिलिंग हो चुकी है कि देश और प्रदेश में मच्छ पालन को लेकर विकास हो रहा है। शेगर ही मच्छ मंत्री और मुख्य मंत्री से मिलकर मच्छ आयोग और मच्छ बोर्ड बनाने की बात की जाएगी। जिसे मच्छ पालकों की समस्या के समाधान का रास्ता खुल सकेगा। पूरे विश्व के अंदर विच्छ मात्से की दिवस का आयोजन किया जा रहा है। इसके मानने परदान मंत्री जी द्वारा हमारे मतस्य संपदा परदान मंत्री मतस्य संपदा योजना का सुबारम किया गया और इसके साथ साथ अने को योजना चलाए गई। इसके लिए हम मानने परदान मंत्री जी का धन्यवाद करते हैं। इसके साथ हमारे मदस्य से राष्टियों मत्यपालक दिवस के रूप में धर्जुलाई को लेना शुरू कर गया है इसके बाद मार्ने वक्रवन पर इनको भी पट्टे गाउंड किया गया है या महिना हो उस पर सब्सक्राइब हमारे मत्यपालक दिनेशपूर के शतिगर से गदरपूर मत्कोटा मार्ग पर हाथ से थमने का नाम नहीं ले रहे हैं हाली का जो हाथसा है सड़क पर आये दिन दुरुखटनाए हो रही है इस सड़क पर कई लोगों ने अपनी जान गवाली है एक बार फिर इस सड़क पर बाइक से जा रहे मा बेटे और एक बेकाबू केंटर चालक ने पीछे से टकर मार दी टकर में सड़क किनारे गिरकर महिला के सर पर चोट आई जिसकी मौके पर ही महुत हो गई जबकि बेटा गंभी रूप से खायल हो गया फिलाल पूलिस मामले की जाच में जूटी है प्राता जो है जब आम तेले जा रहे थे तो चंडेपूर और खालिनगर के पीच में एक बहुत बड़ा हास्सा हुआ था कंटेनर के मात्यम से जिसमें जो है कंटेनर में पीछे से उनकी मोटर साइकल को ठोका था जिसमें मा जो है गंभी रूप से जायर होके नीचे रास्ते में गिर गई और पुरंत मौपी पर जो है उसने अपना दम तोड़ लिया था तो वहने उस्तिक्टिक पतिवरी नियों बड़ा पर क्या और वहीं देरादून अस्पताल में डॉक्टर मरीजो के लिए ब्रांडेट दवा लिखने से पीछे नहीं हट रहे हैं जबकि अस्पताल में आ रहे हैं मरीजो को ब्रांडेट दवाएं ना लिखने के निरदेश दिये गए हैं branded दवा मरीजों को अस्पिताल में नहीं मिलती है मरीजों को महगी कीमत देकर ये दवाएं निजी medical store से खरीडनी पड़ती है वहीं अस्पिताल प्रशासन ने इस तरह के दो परचे पकड़ी जिसमें branded दवा लिखी थी अस्पताल के MS डॉक्टर अनुराग अगरवाल ने इस मामले में कहा उन्होंने दौरा किया और इस दौरान दो पर्चें ऐसी पकड़ी गई जिसमें ब्रांडेट दवाया लिखी थी दो मरीजों के पर्चे पर ब्रांडेट दवाय जो लिखी गई थी मरीजों ने बताया कि दवाएं अस्पताल की फार्मेसी से नहीं मिल पाई इसलिए इन दवाओं को निजी मेडिकल स्टोर से खरीदना पड़ा हम ने देखिया है हम लोग को हैं बहुत ज़्यादा अस्पतालों में तो दवाइं नहीं दी जाती है लेकिन दून अस्पताल में शुरू से ही एक पता चलती आ रहे कि यहां पर हम एकड़ी पिशन को भी नुशल को दवाइं प्रोवाइड किराता है इसमें करीब हमारे 370 दवाइं हैं जो हम नुशल प्रोवाइड किराते हैं उसमें हम लोगों ने कल एक आउडिट भी किया था जिसमें करीब दस परचे हम लोगों ने रेंडम ली चेक किये उसमें लगबख 40 दवाइं लिखी गई थी सिर्फ दो इसमें भार की दवाई थी जिसके पूछने पर यह पाया जया कि मरीश को संज्यान में लेकर ही वो ल हुए तबादलों और निलंबन के बाद से आपकारी आयोक्त हरी चंद सेमवाल ने मीडिया से रूबरी हुए और मीडिया से रूबर होते वे उन्होंने अपनी बात रखी हरी द्वार और देरादून में हुए ताबढ़ तोड निलंबो और तबादलों का कारणा कुछ अ लगी हुई शराब बरामद की गई जिस पर कारवाई करते हुए जिला आपकारी अधिकारी हरिद्वार को 72 घंटों के अंदर जवाब देने के लिए कारण बतावन रोटिस जारी किया गया और आपकारी निरिक्षक छेत हरिद्वार संजेश सिंग को मामले में लापरवाही बरतने के लिए ततकाल उनके पद से हटा दिया गया आपकारी विभाग के संदर में सुचनाय प्राफ्त हो रही थी कि हरिद्वार में तेहरा दूल में जो है राची के बाहर कमाल और जो ड्यूटी पेड़ी उस तरिके के मदिरा के आने की सुचनाय प्राफ्त हुई थी जिसके लिए हमारे द्वारा आपकारी विभाग के अधिकारियों को जो उस जन्पद में हैं उसके अतिरिक भाहर के जन्पदों से भी अधिकारी लगाई गये थी तो 19-20 महां एक जगे 52 क्योटी विदेशी मदिरा पाई गय और खबर उत्तराखंड में फिलाल इतना ही नमस्कार